दूर संचार वाहिनी आईटे वीपी शिपुरी ने पिछत्तरवा सतन्षता दिवास उत्साहापूरवक मनाया सबसे पहले स्री राजीव लोचन शुकल उप महने रिक्षक दूर संचार की द्वारा शहीद इसमारक पर पुषपांजली अर्पित की गई इसकी बाद कारिक्रम का शुभारम हुआ सुसजित तरीके से यहाँ पर कारिक्रम का शुभारम हुआ इसकी कमान श्री प्रेम चंद्र सैक सेनानी के द्वारा समाली हुई थी परेद की सलामी के द्वारान श्री राजिव लोचन शुक्ल उप महने रिक्षक दूर संचार की द्वाजाँ ज़चान रोखन क्या गया सबसापर राजीव लोचन शुक्ल उप महने रिक्षक ने उपस्त अधिकारी गण उनके परिवार को पिछतधर्वे स्वतांतरुता दिवस की बधाय ंई झाल झाल जाल झाल आधिकारवन्जी के अधिकारिगां, अधिनस के अधिकारिगां, इंदीर साथियों, मैं आप सभी को सवतंता दिवस की आर्दिक्षोप कामना देपा, जैसा कि हम सभी को पता हैं, ये सवतंता हमें 15 अगर्स 1947 को हमारे लाखों सवतंता से नागियों के बादिदां और उनके स पतत संधर्ष के वज़े से प्राप्तिदा का आभास चत्तरवी वर्षगांट पे, ये हमारे भारत इबत सीमा पुलिस के प्रांगड में जो आयोजन हुआ, इसमें हमने जवानों, उनके परिवार और तमाम जो हमारे स्टाफ हैं, सब के साथ मिल के हरसु अला से मनाया, औ कोविड के कम होने के बाद, ये पहला आयोजन यहां पे किया गया है, और लोगों में बहुत उत्सा है, एक तो स्वतनता दिवस के उत्सा है, उपर से कोविड से जो बंद थे लोग घरों के अंदर, उसके लिए भी बाहर आने पे उनको बड़ा अच्छा लग रहा है, और और अंग्रेजों को ये गुलामी को इसे दिन हम तोड़ के आजाद हुए थे, तो मेरा शुपरिवाशियों और सभी से हमेशा हमें सतनता दिवस को बहुत उल्ला से मनाना चाहिए, और उन सेनानियों के प्रति कृतक गिता यापित करना चाहिए, जिनों ने आज ये दिन के लिए अपना सर्वस देश के लिए निवचावर कर दिया, जै हिंद, ये प्रतियोगता हैं, ज्यादा तर फिजिकल, दोड़, बच्चों की दोड़, उनके फेमिलीज की दोड़, जस्ट इनके अंदर एक कम्टीटिवनेस और हाशी खुशी पैदा करने के लिए ये सब किये जाते हैं, कोई सीरियस नहीं रहती है, लेकिन ये है कि फंक्शन के लिए छोटी मोटी प्रतियोगता हैं की जाती है,